तो यह है रिक्वेस्टर वीडियो और मैं आज आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी अपनी हैर लेंद की जर्णी जो कि आप भी पास सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से और यह घरेलू जो उपचार होते हैं घरेलू हो में रेसिपी जो बहुत अच्छे होते हैं हमारे बा बालों का सल्यूशन आपके साथ में लेकर आई हूं तो इसे जरूर अपलाए करिएगा तो मैं आप लोगों के साथ में कुछ चीजे शेयर करना चाहती हूं जैसे आप लोगोंने मेरी पहले भी वीडियो देखी होगी तो मैंने बहुत बार अपनी हैर कटिंग करवाई है और उस हैर कटिंग के दोरान में मुझे ऐसा लगता था कि मेरे हैर ग्रोथ होगी कि नहीं बट मैंने स्टार्ट किया था अपनी हैर को ग्रोथ करने के लिए और अगेन अगेन ऐसे विक्वेस्ट आती थी कि मैं आप जरूर अपने हैर कटिंग करिये तो मैंने उनकी यह लेखे आप इसे बना के स्टोर करके रख सकते हैं और यह बहुत ही अच्छा होता है अपके बालों की ग्रोज के लिए यह आपको किस तरह से बना ना है अप्लाई करना है आपने पालों पर यह बहुत ही आपके रिजर्द एंगे 100% आपके बाल जो हैं वह लंबे होंगे और काले और घने भी बने रहेंगे और एक भी बाल आपका नहीं टूटेगा दोसे यह बहुत ही अच्छा सा होमेट जो DIY होते हैं यह इतना अच्छा वर करते हैं हमारे बालों के लिए कि आप खुद जब इसका यूज करना स्टार्ट करोगे तो यह बहुत ही अच्छे से सकते हैं जो आप यूज करके अपने बालों को जड़ने से गिरने से स्टूटने से प्रिटंट की प्रॉबलम होने से तक बचा सकते हैं तो चलिया जादा बाते नहीं करूंगे और आप लोगों के साथ में शेर करती हूं इस रेमेडी को इसे बनाना है और पूरी बने किस तरह से प्रिपेर किया तो लेट्स केट स्टाटिब फ्रेंड्स आज में आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी अलोवेरा प्लांट से आपना हर्बल शैंपू बना सकते हैं और हर्बल हैर ओयल बना सकते हैं जो कि आपके बालों को तेजी से लंबा करेगा तो दोस्तों यहां पे आलोवेरा को हमने पानी में नीचे की तरफ नीचोड के रख दिया है उससे यलो कलर जो होता है वो रिमूव हो जाता है अब हमें यहां पे आलोवेरा के प्लांट को इस तरह से कट कर लेना है आपको फ्रेश एलोवेरा ही लेना है दोस्तों फ्रेश एलोवेरा के leaves ही लेने है इसे अच्छी तरह से आपको कट कर लेना है एक बावल में और हम आप इसका छिलका नहीं निकालेंगे तो जादा अच्छा होगा क्योंकि हम इसे छिलके के साथ में अगर जब हम इसे आगे का प्रोसेस करेंगे तो ये बहुत ही best होता है इसे आपको cut कर लेना है सबसे पहला जो procedure होगा उसे हम यहाँ पर बनाएंगे शैम्पू तो शैंपू बनाने के लिए आपको लेना है फ्रेश Aloe vera के ये जो लीव से वोसे ले लिजिये और Aloe vera हमारे बालों को जळर ने से बचाता है, बालों में मज़बूती ले के आता है, बालों को शायनी बनाता है इसके बहुत सारे फाइदे होते हैं दोस्तों तो इस तरह से आपको लेना है इस अलवेरा के अंदर आपको डालना है आमला का जूस अगर आपके पास आमला जूस नहीं है तो आप इसे स्कीप कर सकते हैं और अगर आपके पास है तो यहां पे आमला का पाउडर भी आप यूस कर सकते हो और वाटर डालके इसका आप ग्रा तो मैं इसका यूस करूंगी एलोवेरा के जूस और हमने आवला के जूस में इस हर्बल शैंपू को एड़ करना है आप जितना शैंपू आपके हैर लेंथ अकॉर्डिंग ले लीजिए और इसके बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करके अब हमारा जो शैंपू है जो फर्स प करने के लिए आमला बहुत अच्छा होता है अलोवेरा भी बहुत ज्यादा है और इसका कोई साइड एफेक्ट नहीं है यह हर एक चीज जो है वो नाच्छल है और यहां पे जो मैं शैंपू यूस कर रही हूं वो भी काफी अच्छा है और नाच्रल है इसके कोई भी पूल में ले लीजे ताकि आप इसको डबल बॉइलर कर सको तो हम यहां पे सिर्फ और सिर्फ डबल बॉइलर ही करके अपने हैर ओल को प्रिपेर करेंगे यह बहुत अच्छा होता है आपको डिरेक्ली यहां पे ऐलोवेरा के जो प्लैंट से उसे नहीं पकाना है क्यों नह आपको coconut oil जो virgin coconut oil होती है नो दोस्तों आपको वो लेना है अगर आपके पास virgin coconut oil नहीं है तो आप option में ले सकते है नारियल का तेल भी ले सकते हैं यहां पे मैं virgin coconut oil का यूज़ कर रही हूँ और इस अलवेरा के आपको लिफ्स में आड़ कर देना है तो आप जितना मंचा है इसे रेडी कर सकते हैं इसे आपके बालों की ग्रोध बहुत अच्छी होती है अगर आपको इची स्कैल्प है ना तो इसे बहुत राहत मिलती है अब डबल बॉइलर का यूज़ करेंगे थोड़ी महनत तो आपको दोस्तों करनी ही पड़ेगी इसे डबल बॉइलर में जब इचिंग की प्रॉब्लम से चुटकारा दिलाता है और यह बहुत ज़्यादा कारगर है दोस्तों आज के डेट में अगर आपको बालों की समस्या है बाल बढ़ते नहीं है नो तो इस हैरोईल का आप ज़रूर इस्तमाल करिए अलोएरा में विटामिन A, विटामिन C और E की मातरा काफी ज़्यादा पाई जाती है जिससे की न हमारे जो हेल्दी सेल्स होते न वो ग्रोथ करता है प्रोमोट करता है अलोएरा और बालों को चमकदार बनाता है इसमें मौजूद विटामिन बी ट्वेल और फॉलिक एसिड बालों को गिरने से रोकने के लिए बहुत ज़ जाधा हेल्दी होती है वहां पे बलड सर्कुलेशन होने के वजह से बालों की ग्रोथ में बहुत ज़्यादा अव्रिद्धी होती है तो इसे तेजी से नए बाल भी आते हैं तो ऑईलिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है तो इस तरह से डबल बॉइलर में जैस इसे मैंने अब पूरा डेमो करके बता है पूरी एंड तक वीडियो देखे तब आपको समझ में आएगा मैंने अपने बालों में इसे अच्छी तरह से चंपी करके आप लोगों को दिखाया है अपने स्कीन पे भी आपको इसे यूज करना होता है तो ऐलोवेरा ना क्या कर यह गंजेपन को दूर करने के साथ साथ में यह नए बाल उगाने के लिए भी बहुत ज़ादा गुणकारी होता है आपको मैंने जो शैंपू बता दिया है वह शैंपू आप उसी तरह से बनाईए लगाईए अपने बालों पे सबसे पहले जब भी आप नहाने जाते दोस् हिसे ओर नाइड भी यूज करते हो ऑपने बालों पे तो यह बहुत ज़ादा वर्क करेंगा अर बाल इतने बहुत लम्बे होंगे आप खुद है रहान रहेंगे कि इतने जल्दी में हम आपके बाल लम्बे हो तो नहाने से आदा गंटा पहले आपने लगा लिया उसके बालों को अपने बालों को हर्बल शैंपू से ही वाश करिए और यह बहुत अच्छी रिजल्ट देंगे कम से कम हपते में तीन बाल इसका इस्तिमाल जरूर करिए इससे आपके बाल जली से लंबे होंगे बाल सफेद बाल जो हो रहे हैं आज के डेट में उससे भी आपको निजात मिलेगा सफेद बालों की जो समस्या है आज के डेट में बहुत से लोगे जली से बाल सफेद हो जात बहुत सारे reasons होते हैं जो भी लेकिन आपको hair oiling करना must है और herbal shampoo से ही अपने बालों को हमेशा wash करते रही है तो इस तरह से मैं morning में अपने बालों पर इसे apply कर रही थी और दोस्तों आप जरूर इसे share करिए अपने family friends and relatives के साथ में इस useful वीडियो का अगर वीडियो पसंद आती है तो जरूर लाइक करिएगा and share जरूर कर दीजिए दोस्तों and subscribe भी कर सकते हैं आप अगर नए है तो subscribe जरूर कर लीजिएगा तो यहां पे आप अपने बालों की बात हो गई हमने बालों पर इसे apply कर लिया देखे पूरी अच्छी तरह से आपको चंपी करना होता है इसके बा काम पे लेना है अच्छी तरह से warm कर लेना है और इसे massage करें इसे आपकी skin glow करेगी और skin tightening का काम करती है अलो एरा anti-aging properties पाई जाती है अलो एरा में यह skin के लिए बहुत अच्छा होता है तो oil आप अपने घर पे ही इस तरह से बना किया आप न खुद अपने face पे इसकी massage करिए अप और direction में जैसे कि मैं यहां पे कर रही हूँ आप देख सकते हैं और यह आप over night में भी आप इसे कर सकते हो और morning time पे भी आप इसे कर सकते हैं तो कम से कम अपने face पे skin पे इसकी massage आप जरूर करिए कम से कम 10-15 minutes आपको अच्छे से massage देना होता है अगर आपको जुरियों क प्रॉब्लम है रिंकल्स की प्रॉब्लम है तब भी आप इसका यूज करिए यह बहुत इची तरह से work करेंगे अंडर आड आर सर्कल है तब भी इसे आप यूज करिए और इसी तरह से आपको करना है दोस्तों तो चलिए फिर आज की वीडियो डियावाइ कैसी लगी जरू और कॉमेंट करके बताइए दोस्तों have a nice day have a great day